Hello everyone, welcome back to my channel. Bloodline का न्यू एपिसोड लेकर आई हूँ। प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करके बताना ये FF कैसा लग रहा है। पिछले एपिसोड में हमने देखा था शिचनगा और मेंगाओ का शादी हो गया था। उन दोनों ने एक दूसरे से शादी कर लिया था। शिचनगा और मेंग्याओ दोनों ही नहीं चाहते थे कि उनके शादी में कोई भी लोग आए। इतने सालों तक उनके फैमिली वाले, उनके रिलेटिव्स, उनके जान पहचान वाले दोस्त सभी ने पीठ पीछे मेंग्याओ और शिचनगा को लेकर गॉसिप किया है बहुत ज़्यादा, और मेंग्याओ का बुराई वो तो करते हुए थकते नहीं है। इसीलिए शिचनगा और मेंग्याओ ये नहीं चाहते थे कि उनके शादी में वो लोग आए जो उनके सामने तो मीठी मीठी बातें करेंगे और पीठ पीछे बुराइयां करेंगे, गलत गलत बातें बोलेंगे। शादी में बस लैंड फैमिली ही आए हुए थे, मतलब लैंड फैमिली में तीन मेंबर है। शिचनगा शादी कर रहे थे, wangji और अंकल वहां पर थे। मेंग्याओ की तरफ से विंग था। मेंग्याओ ने अपने परिवार वालों को बताया था कि वो शादी कर रहा है, बट उसके फैमिली से कोई नहीं आया। मेंग्याओ बिल्कुल भी दुखी नहीं है, वो बिल्कुल भी दुखी नहीं है। उससे बस ड्यूटी था उसका कि उसे बताना चाहिए अपनी फैमिली को वो शादी कर रहा है इस चीज़ को। वो आए ना आए ये पूरा उनके ऊपर डिपेंड करता है। मेंग्याओ को बुरा नहीं लगा था। फिर अंकल ने उन्हें हनीमून पैकेज दिया था गिफ्ट में। एक्चुअली अंकल इतना रोमांटिक नहीं है, उन्होंने अपने सेक्रेटरी को कहा था सारा कुछ अरेंज करने के लिए, तो उस सेक्रेटरी ने ही सारा कुछ अरेंज किया था। अंकल ने तो बस वो कार्ड शिचनगा को दिया था और शिचनगा और मेंग्याओ अपने हनीमून में चले भी गए थे। शिचनगा और मेंग्याओ के जाने के बाद wangji विंग को छोड़ने के लिए आता है। विंग को उसके घर छोड़ने के बाद wangji ऑफिस चला गया था। इन एक हफ्तों में wangji ठीक से अपने ऑफिस में कोई भी काम नहीं कर पाया था क्योंकि वो शादी के काम में बिजी था। तो अभी उसके पास ढेर सारा काम है, इसलिए wangji ऑफिस आते ही बिजी हो गया था। विंग जो पूरा दिन रेस्ट करता है उसे बहुत बोर फील हो रहा था। मिंग्याओ रहता है तो उसे बहुत अच्छा लगता है, और अब जब मिंग्याओ नहीं है तो उसे बहुत ज़्यादा बोरिंग फील हो रहा था। घर एकदम खाली खाली सा लग रहा था। विंग खुद को समझा रहा था कि वैसे भी मिंग्याओ गगा आएंगे और वो यहाँ से शिचनगा के साथ लैंड हाउस शिफ्ट हो जाएंगे, तब तो विंग को अकेला ही रहना होगा, तो विंग को अभी से ही प्रैक्टिस करना चाहिए। यह सोचकर विंग खुद को समझा रहा था। इसी सब में ये दिन निकल गया। नेक्स्ट डे विंग सुबह सुबह उठ गया और रेडी होके अपने कॉलेज चला गया था। कॉलेज जाने के बाद उसे थोड़ा सा अच्छा महसूस हुआ क्योंकि मिंग्याओ नहीं है, बट निये होएसांग तो है। निये होएसांग विंग को कंपनी दे रहा था। निये होएसांग को जब पता चला कि मिंग्याओ ने शादी कर लिया है, उनके टीचर ने शादी कर लिया है, तो निये होएसांग बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो गया था। निये होएसांग कहता है, प्रोफेसर मिंग्याओ, उन्होंने तो हमें कुछ भी नहीं बताया। वो वो किससे शादी करे हैं? क्या वो रिलेशनशिप में थे पहले? ये सब कब हुआ? क्या तुम्हें सब कुछ पता था पहले से? निये हुएसांग हजारों सवाल पूछ रहा था। विंग सब कुछ तो बताता नहीं है, बट वो ये जरूर बताता है कि वो शादी में गया था। ये सुनकर निये हुएसांग सच में वो बहुत ज्यादा जेलस फील कर रहा था। उसने कहा, तुम, तुम बहुत बुरे हो, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया, मैं भी जाता ना। विंग को याद आया, हाँ वो निये हुएसांग को भी बुला सकता था, निये हुएसांग भी जाता, वो मिंग्याओ गगा के साइड से ही होता और भी ज्यादा मजा आता और मिंग्याओ गगा को भी पसंद आता। बट ये चीज ना विंग के दिमाग से निकल गया था। विंग पूरा टाइम wangji के साथ था और वो शादी के कामों में बिजी था, इसलिए विंग एक सैड सा फेस बनाता है और कहता है, I am sorry हुएसांग। हुएसांग जिसका चेहरा अभी तक एक एंग्री वाला लुक लिए हुए था, वो एकदम ही हंसी में बदल गया था। हुएसांग ने विंग को हक किया और बोला, कोई बात नहीं। पूरा दिन कॉलेज करने के बाद विंग घर वापस आया। घर पर अंधेरा था, मिंग्याओ नहीं था। तो विंग लाइट जलाता है, फ्रेश होता है, घर का साफ सफाई करता है और फिर अपने लिए खाना बनाता है। विंग खाना बनाते हुए सोचता है, कल wangji उसे घर छोड़कर गया था, तब ऑलमोस्ट शाम हो गया था, तब से लेकर अब तक wangji ने उसे कॉल या मैसेज नहीं किया है। विंग यही सोच रहा था। विंग के अंदर एक्सपेक्टेशन बढ़ गया था और वो भूल ही गया था कि उनका रिलेशनशिप बस तीन महीने के लिए है, वो एक कॉन्ट्रैक्ट में है। बट शायद wangji इन चीज़ों को नहीं भूला था। अब हमें wangji को दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में था। वो कल से अभी तक अपने मेंशन भी नहीं गया है, अपने मेंशन जिंगशी में भी वो नहीं गया है, वो ऑफिस में ही है। दो घंटे वो बस रेस्ट किया है इस पूरे टाइम में, बाकी वो काम ही कर रहा है। शुयांग और बाकी के सेक्रेटरी वो सभी थक कर चूर हो गए हैं। इतना काम, इतना काम, सच में। हाँ, वो सब एकदम उनके अंदर का जो आत्मा है ना वो जवाब दे चुका था। वो चिल्ला चिल्ला कर कहना चाहते थे कि अब हमसे नहीं होगा, हमें थोड़ा सा रेस्ट करने दीजिए, बट वो wangji के सामने कुछ कह नहीं पा रहे थे। wangji शुयांग को चिल्लाते हुए बुलाता है। हालांकि wangji के पास बेल है जो सीधा शुयांग के डेस्क पर बजता है। जब wangji को शुयांग को बुलाने की जरूरत पड़ता है तो wangji उस बेल को ही प्रेस करता है, लेकिन अभी wangji ने चिल्लाया है। शुयांग को अपने डेस्क से ही सुनाई दिया। उसका तो हालत ही खराब हो गया। उसको पता चल गया कि कुछ तो गड़बड़ हुआ है, बड़ा गड़बड़ हुआ है, वरना ऐसे उसका बॉस उसे नहीं बुलाता है। आज तो वो मरेगा। शुयांग जल्दी से अपने डेस्क से उठता है और wangji के ऑफिस में चला जाता है। wangji शुयांग के फेस पर एक फाइल को फेंक मारता है जो सीधा शुयांग के फेस पर ही लगा था।
मारते हुए wangji कहता है, ये क्या बकवास है, अगले हफ्ते तुम भूल गए हो अगला हफ्ता हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगले हफ्ते बोर्ड मीटिंग है, मैं नहीं चाहता बोर्ड मेंबर्स को जरा सा भी, जरा सा भी मौका मिले मुझ पर अपने कंडीशंस को थोपने का। मैंने तुम्हें पहले ही वार्निंग दिया था, बोर्ड मीटिंग में कुछ भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए, जैसा मैंने सोचा है वैसा ही होगा। तो फिर तुमसे इतना बड़ा मिस्टेक हुआ कैसे? शुयांग उस फाइल को तुरंत उठाता है और देखता है, ओ नो। शुयांग ने कहा, I am, I am really sorry, एक नया ट्रेनी आया है, शायद, शायद उससे गलती हो गया है। wangji कहता है, you idiot, इस वक्त तुमने किसी ट्रेनी को यहाँ पर हायर किया है, इस वक्त क्या तुम अपने माइंड को लॉस कर चुके हो? हाँ, क्या तुम्हें अपने जॉब से प्यार नहीं है? अगर नहीं है तो कल सुबह तुम्हें तुम्हारा रेजिग्नेशन लेटर मिल जाएगा। जैसे ही wangji ने यह कहा ना, शुयांग हकलाने लगा। उसने कहा, I am, I am really sorry sir, मैं अभी इसे सॉल्व करता हूँ, आप टेंशन मत कीजिए। ये कहते हुए शुयांग उस फाइल को उठाकर वहां से लेकर चला गया। wangji अपने चेयर पर लीन हो गया। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। पिछले साल बोर्ड मीटिंग में उसे ना चाहते हुए भी बहुत सारे शेयर होल्डर्स के बहुत सारे शर्तों को मानना पड़ा था। लैंड कॉरपोरेशन के शेयर होल्डर्स, शेयर होल्डर्स मतलब एक कंपनी के शेयर्स को खरीदा जाता है, मतलब कोई कंपनी बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है तो आप उसमें पैसा इन्वेस्ट करके उसके शेयर्स को खरीद सकते हैं, एक परसेंट दो परसेंट ऐसे करके शेयर्स को खरीद सकते हैं, आगे चल के आपको प्रॉफिट होगा। ऐसे ही लैंड कॉरपोरेशन बहुत बड़ा कंपनी है, बहुत बड़ा, पूरे चाइना में और पूरे वर्ल्ड में लैंड कॉरपोरेशन का नेटवर्क है। लैंड कॉरपोरेशन फैला हुआ है। लैंड कॉरपोरेशन का मेजर शेयर लैंड्स के पास है, लगभग सेवेंटी परसेंट शेयर लैंड्स के पास है, लैंड फैमिली के पास, बाकी के थर्टी परसेंट अलग-अलग लोगों के पास है। अब लैंड कॉरपोरेशन इतना बड़ा कंपनी है तो उसके एक परसेंट शेयर भी बिलियंस में है, इसीलिए वो थर्टी परसेंट शेयर भी कम नहीं है, उनके पास भी पावर है, वो भी अपने शेयर्स के दम पर wangji से अपने शर्तों को पूरा करवा सकते हैं। wangji यही तो नहीं चाहता, और wangji का अगला गोल ही यह है कि अपने जो थर्टी परसेंट शेयर्स अलग-अलग लोगों के पास है उसे अपने अंडर करना। wangji इस काम में लगा हुआ है, बट अभी इस बोर्ड मीटिंग में वो बिल्कुल भी शेयर होल्डर्स के शर्तों को, अनाप शनाप शर्तों को पूरा नहीं कर सकता है। इसीलिए वो हर एक चीज़ को बारीकी से कर रहा था, हर एक चीज़ को जिसे अपने उनके शेयर होल्डर्स को, मतलब wangji के शेयर होल्डर्स को, लैंड कॉरपोरेशन के जितने शेयर होल्डर्स हैं उनको मौका ही ना मिले किसी भी चीज़ को पकड़ कर कुछ अनाप शनाप बकने का या फिर अनाप शनाप शर्तें रखने का। अब wangji अपना फ़ोन उठाता है और उसे ऑन करता है।
फ़ोन को ऑन करते ही wangji को पता चला कि रात के नौ बज गए हैं। wangji अपना फ़ोन खोलता है और विंग के we chat पर जाता है। वहाँ पर wangji विंग को मैसेज करने के बारे में सोच रहा था, वो टाइपिंग कर रहा था कि क्या कर रहे हो या फिर क्या तुमने डिनर कर लिया है, ऐसा कुछ वो टाइप कर रहा था और मिटा रहा था, टाइप कर रहा था, मिटा रहा था। wangji हेजिटेशन फील कर रहा था। वो सोच रहा था, क्या विंग अभी तक जागा हुआ है? अभी तो मिंग्याओ भी नहीं है, शायद वो सो चुका होगा। wangji इसी कश्मकश में था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। एंड में wangji ने मैसेज नहीं किया, उसने फ़ोन को फिर से बंद किया और अपने काम में लग गया। वो बहुत सारा पेपर वर्क कर रहा था अभी। लगभग और दो घंटे काम करने के बाद wangji का भी शरीर जवाब दे चुका था। wangji अपने ऑफिस के साथ अटैच बेडरूम में चला गया था सोने के लिए। जाने से पहले wangji ने अपने एम्प्लॉयज़ को भी कहा था कि वो जाके रेस्ट करे। वहाँ पर wangji के ऑफिस में जितने भी सेक्रेटरी है ना, उनके लिए रेस्ट करने का भी एक अलग जगह है। ओमेगास के लिए अलग है, अल्फास के लिए अलग है। तो वो भी ये सुनकर बहुत ज़्यादा रिलीफ महसूस करते हैं और चले गए थे वो भी रेस्ट करने के लिए। wangji भी सोने के लिए चला गया था। उन्होंने बहुत देर तक काम किया है तो उन्हें थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए। दूसरी तरफ हमें विंग को दिखाया जाता है जो अपने बेड पर सोया हुआ था। वो बस लेटा हुआ था, वो उसे नींद नहीं आ रहा था। वो अपने फ़ोन को ताके जा रहा था। अभी रात के ग्यारह बज चुके हैं, बट उसके आंखों में नींद नहीं है। विंग इंतज़ार कर रहा था, शायद wangji से मैसेज करे या फिर क्या वो खुद wangji को मैसेज करे या फिर वो कॉल करे। विंग अपने ही कश्मकश में था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उसे बहुत फ्रस्ट्रेशन फील हो रहा था। पता नहीं क्यों विंग को बहुत ही बेचैनी महसूस हो रहा था। यही सब सोचते हुए, महसूस करते हुए, अपने फ़ोन को देखते हुए पता नहीं कब विंग का आंखें बंद हो गया, उससे पता ही नहीं चला, वो सो गया था। नेक्स्ट मॉर्निंग विंग लेट उठा और वो अपने कॉलेज के लिए देर हो गया। उसे जैसे कॉलेज के लिए एक बार फिर जंग करना पड़ रहा था। बहुत दिनों बाद मिंग्याओ जब से उसके पास रहने के लिए आया था तब से मिंग्याओ उसे टाइम टू टाइम उठा दिया करता था और ब्रेकफास्ट बना कर रखता था। तो विंग जल्दी से उठता था, फ्रेश होता था, ब्रेकफास्ट करके मिंग्याओ के साथ निकल जाया करता था। उसे अब ये सब याद आ रहा था। मिंग्याओ ने उसे कॉल किया था मिडनाइट को, जब विंग सो चुका था। स्विट्जरलैंड का और चाइना का टाइम जोन अलग है, इसीलिए विंग ने कॉल पिक नहीं किया था क्योंकि विंग सो चुका था उस वक्त।
विंग ने देखा और विंग ने कॉल बैक किया, लेकिन तब शायद मिंग्याओ सो रहा था या फिर वो अपने किसी काम में बिजी था, इसलिए मिंग्याओ उठा नहीं पाया विंग का कॉल। खैर, विंग कॉलेज चला गया। कॉलेज जाने के बाद विंग कॉलेज अटेंड करता है, अपने सारे क्लासेस अटेंड करता है और घर भी आ जाता है। आज का दिन भी नॉर्मली बीत गया था विंग के लिए। शाम को मिंगाओ ने विंग को कॉल किया था और लगभग दो ढाई दिन बाद जाके उसने मिंगाओ का आवाज़ सुना। विंग बहुत एक्साइटेड था। उसने पूछा, गगा आप कैसे हो? आपका हनीमून कैसा जा रहा है? मिंगाओ कहता है, मैं एकदम ठीक हूँ और सब अच्छा है, तुम बताओ तुम कैसे हो विंग? विंग ने कहा, मैं तो एकदम बढ़िया हूँ और मैं घर पर हूँ गगा, तो मैं बढ़िया ही रहूँगा, आप लोग इंजॉय करो। मिंगाओ ने हूँ कहा। फिर मिंगाओ पूछता है, विंग क्या तुम कॉलेज जा रहे हो? विंग ने कहा, हाँ गगा मैं कॉलेज जा रहा हूँ, आपके बिना घर पे रहना बहुत मुश्किल है गगा, मुझे बहुत ज़्यादा बोरिंग फील हो रहा है, इसलिए मैं कॉलेज जा रहा हूँ। मिंगाओ हंसा। उसने कहा, ओके wangji तुम्हारा ध्यान रख रहा है ना? यह सुनकर विंग चुप हो गया था, बट कुछ ही देर में विंग ने कहा, हाँ गगा आपको पता है ना wangji कितना अच्छा है, वो सबका ध्यान रखता है, आप ज़्यादा टेंशन मत कीजिए। यह सुनकर मिंग्याओ ने कहा, अच्छा ठीक है, तो अपना कॉलेज करो और अपना ख्याल रखना, तुम खाना तो खा रहे हो ना ठीक टाइम पर? विंग कहता है, गग्गा अपने हनीमून पर ध्यान दीजिए, ना कि मुझ पर अभी, प्लीज़ अभी आपका और शिचनगा का टाइम है, इंजॉय कीजिए, खुलकर इंजॉय कीजिए, घूमिए, मस्त कीजिए, हर एक चीज़ कीजिए जो आप दोनों ने पहले कभी नहीं किया, तो इंजॉय और इन सारी चीज़ों को, सारे टेंशन को दूर भगा दीजिए। ओके गग्गा। मिंग्याओ कहता है, मैं टेंशन नहीं कर रहा हूँ, मैं बस थोड़ा वरीड हूँ, तुम खाना ठीक से बना नहीं पाते और तुम में आलस भी है, इसीलिए मैं वरीड हूँ। यह सुनकर विंग हंस रहा था। वहां से शिचनगा भी हंस रहे थे। शिचनगा ने मिंग्याओ से अपना फ़ोन लिया और बोला, विंग अपना ध्यान रखो, तुम्हारा गग्गा बहुत वरीड है। विंग ने कहा, I am sorry Gaga, I am sorry शिचनगा, मेरी वजह से गग्गा इतना वरीड है और आप लोग इंजॉय नहीं कर पा रहे। शिचनगा ने कहा, नहीं विंग ऐसा कुछ नहीं है, हम इंजॉय कर रहे हैं, तुम भी अपना ध्यान रखना, ओके? शिचनगा ने कहा ये और उन्होंने कॉल कट कर दिया। विंग ने भी अपना कॉल कट कर दिया। फिर विंग ने अपने लिए खाना बनाया और वो टीवी चलाकर खाने लगा। आज भी पूरा दिन wangji ने कॉल या मैसेज नहीं किया था। विंग ने अपने फ़ोन को देखा और उसे साइड कर दिया। फिर विंग एक कॉमेडी मूवी लगाकर अपना खाना एंजॉय कर रहा था। ऐसे ही लगभग और चार दिन बीत गए। आज बोर्ड मीटिंग का दिन है। wangji बैठा हुआ है अपने चेयर में और सारे बोर्ड मेंबर्स भी बैठे हुए हैं। सभी आपस में अलग-अलग चीज़ों को लेकर बातें कर रहे थे। हमेशा की तरह बोर्ड मीटिंग में जितने भी बोर्ड मेंबर्स थे, जितने भी शेयर होल्डर्स थे, वो सब दो टीम में डिवाइड हो गए थे। एक जो wangji के सपोर्ट में थे और दूसरा wangji के सपोर्ट में नहीं था। तभी बोर्ड मीटिंग का जो हॉल है ना, उसका दरवाज़ा ओपन हुआ और कोई अंदर आया। वो प्रेसिडेंट लैन थे, मतलब अंकल लैन कुरैन। वो अंदर आए और वो अपने चेयर पर बैठ गए। सारे जो बोर्ड मेंबर्स थे और wangji सब उठकर खड़े हुए और एक साथ मिस्टर लैन को, प्रेसिडेंट लैन को बो किया। अंकल अपना सर नोट करते हुए अपने जगह पर बैठ गए थे और फिर मीटिंग स्टार्ट करने के लिए भी उन्होंने कह दिया था। मीटिंग स्टार्ट हुआ, अलग-अलग चीज़ों को लेकर बात हुआ, इस साल कहाँ-कहाँ क्या-क्या गलतियाँ हुआ है, लैंड कॉरपोरेशन किस फील्ड में जाके और भी आगे बढ़ सकता है, लैंड कॉरपोरेशन को कहाँ-कहाँ पर लॉस हो रहा है, किस-किस प्रोजेक्ट पर लॉस हो रहा है और wangji वो कितना अपने काम को लेकर सीरियस है एज आ सीईओ, इस बारे में भी डिस्कशन हो रहा था। वहाँ पर वोट हो रहा था जो ऑब्वियसली मेजोरिटी में wangji था। wangji के तरफ ज़्यादा बोर्ड मेंबर्स थे और जो लोग थे wangji की तरफ वो सब अच्छे थे। वो सब जानते थे कि wangji जो काम कर रहा है वो सभी अच्छा है। सीईओ लान wangji दोगलापन नहीं दिखाते हैं, वो हर काम को ईमानदारी के साथ करते हैं, वो किसी के साथ भी धोखाधड़ी नहीं करते। जो लोग लान wangji के काबिलियत को जानते हैं वो सभी लान wangji के साइड थे, लेकिन हर कोई अच्छाई के साथ हो ऐसा तो नहीं है ना। बहुत सारे लोग थे जो हाँ मेजॉरिटी में तो कम थे, लेकिन बातों को घुमाने में और बातों को बढ़ाने में बिल्कुल भी कम नहीं थे। उनमें से सबसे पहला नाम मिस्टर ली थे। मिस्टर ली के डॉटर ली शिउन, जिसे wangji के साथ ब्लाइंड डेट पर भेजा था, मतलब ली शिउन का फादर मिस्टर ली, उनके पास लैंड कॉरपोरेशन के 5% शेयर है और बाकी के जितने भी शेयर होल्डर्स वहां पर थे ली शिउन के फादर मिस्टर ली के साथ, उन सभी के पास हम्म, लैंड कॉरपोरेशन के 1% शेयर, 2%, 3% ऐसे शेयर्स थे जो बहुत ही महंगे हैं। तो वो भी इम्पोर्टेंट लोग हैं, इसलिए उन्हें भी वोटिंग के लिए बुलाया जाता है बोर्ड मीटिंग्स पर। तो वो सभी आए हुए थे। उनका एक ग्रुप था जो ली शिउन की फादर मिस्टर ली कंट्रोल करते थे, क्योंकि उस ग्रुप में सबसे ज़्यादा शेयर मिस्टर ली के पास है। मिस्टर ली अभी भी wangji को एक अच्छा सीईओ मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। वो अलग-अलग एक्सक्यूजेस दे रहे थे, अलग-अलग बहाने कर रहे थे। उनके पास रीज़न था, मतलब वो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि wangji अगला सीईओ बने फिर से, जबकि wangji लगातार 2 बार सीईओ बन चुका है और वो फिर से बनेगा तो इस बार मिस्टर ली और शायद बाकी के जो शेयर होल्डर्स हैं जिनके पास one percent two percent share है, उनके शेयर पर खतरा बन सकता है। तो इसीलिए वो लोग नहीं चाहते थे कि wangji दोबारा सीईओ बने। और मिस्टर ली, उनके पास तो एक प्राइवेट रीज़न भी है, क्योंकि wangji ने उसके डॉटर को रिजेक्ट जो कर दिया था, तो मिस्टर ली बिल्कुल भी मानने के लिए तैयार नहीं थे कि wangji ही दोबारा सीईओ बने। इसीलिए मिस्टर ली शिउन उठकर खड़े हुए और कहे, मिस्टर लान wangji, आपके पास मेजोरिटी है, आपने सबको खरीद कर रखा है, इसलिए वो सब आपकी तरफ वोट देते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ। और हाँ, आपको मेरा वोट कभी भी नहीं मिलेगा। मुझे पता है आपको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, बट आप ये मत भूलिए कि मेरे पास लैंड कॉरपोरेशन के फाइव परसेंट शेयर है और मेरा भी इस कंपनी में अधिकार है। मेरे साइड जितने भी लोग हैं, जितने भी शेयर होल्डर्स हैं, उनके पास एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट शेयर्स हैं। ये आपके नज़रिए में ज़्यादा नहीं है, लेकिन एक बार सोचिए, अगर ये सारे शेयर्स एक साथ हो जाए तो लगभग लैंड कॉरपोरेशन के ट्वेल्व परसेंट शेयर हो जाएंगे। ये शेयर्स कम नहीं हैं। अगर हम लैंड कॉरपोरेशन के खिलाफ चले जाए तो आप संभाल सकते हैं ना? wangji जो इन सब के लिए प्रिपेयर था, उसको पता ही था कि मिस्टर ली इस बार बखेरा खड़ा करेंगे ही, इसलिए wangji ने कहा, मिस्टर ली, मेजॉरिटी मेरे साथ है, इसलिए अगला सीईओ मैं ही बनूंगा। इसमें तो मैं आपको बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर सकता, बट आप मुझे बता सकते हैं कि इसके अलावा मैं आपके लिए और क्या कर सकता हूँ। अगर मेरे से कुछ बन पाया तो मैं ज़रूर करूँगा, जिससे आप खुश हो जाए। यह सुनकर मिस्टर ली जो आसपास देखते हैं और अपना गला साफ करते हैं और कहते हैं, ठीक है, तो फिर आप, आप, अ, हमें थोड़ा और अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं, हमें और हमारे कंपनीज की तरफ थोड़ा और ध्यान दे सकते हैं, बड़े डील्स हमें दे सकते हैं। wangji ने अपना सर नोट किया और बोला, हाँ ज़रूर, मैं इस बारे में सोच रहा था, आप अगर मुझे ये नहीं बताते इन सारी चीज़ों के बारे में तो भी मैं आपको देता बड़े बड़े डील्स। ये सुनकर मिस्टर ली जो अपने पी-, साथ जो शेयर होल्डर्स है ना, उनकी तरफ देख रहे थे, उनके आंखों में चमक आ गया था wangji की बातों को सुनकर। मिस्टर ली अपने आप को संभालते हैं और कहते हैं, बट मुझे कुछ और भी चाहिए। यह सुनकर wangji ने कहा, हाँ ज़रूर, बताइए ना आपको क्या चाहिए। मिस्टर ली कहते हैं, मेरी बेटी ली शिउन, आप उससे शादी क्यों नहीं करते? ये एक अच्छा मौका है, हम अपने रिलेशनशिप को बिल्ड कर सकते हैं और भी मजबूत तरीके से। और आपको भी पता है मिस्टर लैन, हमारे इस बिजनेस वर्ल्ड में शादी प्यार और फीलिंग्स के ऊपर नहीं होता, बिजनेस के ऊपर होता है, पैसे के ऊपर होता है और कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर होता है। तो मेरी बेटी के साथ शादी कर लीजिए। अगर आप ये करेंगे तो आपके पास ऑलरेडी मेरे जो फाइव परसेंट शेयर है वो भी चला जाएगा और मेरे कंपनी ली कॉरपोरेशन को भी आप टेक ओवर कर सकते हो। ये एक अच्छा डील है और मुझे पता है आप इस डील को मना नहीं कर सकते। आपके पास इससे अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं आएगा। पहली बार जब आप मेरे बेटे के साथ डेट पर गए थे तो वो एक नॉर्मल डेट था, वहाँ पर कोई डील नहीं था, कोई ऐसा अपॉर्चुनिटी नहीं था, बट इस बार है। और आप समझदार इंसान हो, आप ज़रूर इस अपॉर्चुनिटी को अपने हाथ से जाने नहीं देंगे। लैंड कॉरपोरेशन के फाइव परसेंट शेयर्स वो भी मुफ्त में मिलेंगे आपको, और साथ में ली कॉरपोरेशन भी। ली कॉरपोरेशन लैंड कॉरपोरेशन की तरह बड़ा नहीं है, बट उतना छोटा कंपनी भी नहीं है। मैंने उस पर बहुत मेहनत किया है। wangji अपने आप को चेयर पर लीन करके सुन रहा था इन सारी चीज़ों को, और वो पेन से खेल रहा था। उसने कहा, मिस्टर ली के बात कंप्लीट होने के बाद उसने शांति से कहा, मिस्टर ली आपको तो पता ही है मैं रिलेशनशिप में हूँ, तो फिर आप ऐसे फालतू की बातें क्यों कर रहे हो? ये सुनकर मिस्टर ली कहते हैं, आप जिससे रिलेशनशिप में हो उसके पास तो कुछ भी नहीं है, और हम सभी को पता है मिस्टर लान wangji आप कितने अच्छे बिजनेसमैन हैं। wangji एक बार फिर शांति से कहता है, मिस्टर ली अगर आप मुझे अपना पूरा जायदाद सब कुछ इस पूरे दुनिया में जो कुछ भी है सब दे देंगे, फिर भी मैं आपकी बेटी से शादी नहीं कर सकता, क्योंकि मैं पहले से ही कमिटेड हूँ। और रहा पैसा या फिर आपकी बेटी से शादी करने के बाद मुझे क्या-क्या मिलने वाला है उसका, वो सब मैं आपकी बेटी से शादी ना करके भी हासिल कर सकता हूँ। wangji का टोन बहुत ही शांत था, लेकिन उसके आवाज़ में कोल्डनेस था बहुत ज़्यादा, जो उस हॉल में सभी को महसूस हो रहा था। मिस्टर ली को बहुत ही गुस्सा आया। मिस्टर ली अब प्रेसिडेंट लैन की तरफ देखते हैं और कहते हैं, प्रेसिडेंट लैन क्या आपका भी यही राय है? क्या आप भी मेरे इस ऑफर को ठुकराना चाहते हैं? इतने बड़े ऑफर को आपको लैंड कॉरपोरेशन के फाइव परसेंट शेयर्स मैं फ्री में देने वाला हूँ। प्रेसिडेंट लैन मतलब अंकल कुरैन उठते हैं और कहते हैं, वोट कंप्लीट हो गया है, मेजोरिटी वोट wangji को मिला है, लान wangji को। लान wangji कॉन्ग्रेचुलेशन, एक बार फिर तुम लैंड कॉरपोरेशन के सीईओ बन चुके हो। एक बार फिर लैंड कॉरपोरेशन को तुम्हें संभालना है। लैंड कॉरपोरेशन का सारा जिम्मेदारी एक बार फिर तुम्हारे कंधे पर है, और हर बार की तरह इस बार भी मेरा एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा है, और मुझे पता है इस बार भी सीईओ लैन मुझे निराश नहीं करेंगे। wangji ने अपना सर नोट किया। फिर प्रेसिडेंट लैन वहां से चले गए, मिस्टर ली के किसी भी सवाल का जवाब बिना दिए। मिस्टर ली को उनका सवाल का जवाब मिल गया था।
एक एक करके वहाँ से सारे शेयर होल्डर्स जाने लग गए थे। मिस्टर ली वहाँ पर रुक गए थे और मिस्टर ली के साथ जितने भी शेयर होल्डर्स थे वो भी वहाँ पर थे। मिस्टर ली चिल्लाते हुए कहते हैं, ये लान wangji अपने आप को समझता क्या है? उसने मेरे ऑफ़र को ठुकराया कैसे? इतना बड़ा ऑफ़र था, अब मैं उसे नहीं छोड़ने वाला। हे एवरीवन, आज का एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। अगले एपिसोड में देखेंगे कि क्या होता है। बाय बाय, कल मिलते हैं।